दोस्तों, आज 21 जून है, आज इंटरनेशनल डे ऑफ yoga है। योग जैसे कि हम जानते हैं काफ़ी बेनिफिशियल एक्सरसाइज है हमारी पूरी की पूरी बॉडी के लिए और सारे सिस्टम्स के लिए। तो इसका दर्द पे और bone health के ऊपर क्या असर होता है, क्या yoga मददगार है या नहीं, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर रचित गुलाटी है, मैं मेडिकल डायरेक्टर हूँ SAAOL Ortho Care का। योग जैसे कि हम जानते हैं traditional Indian ancient form of exercise है। हजारों वर्षों से हमारे देश में yoga हम करते आए हैं और yoga का लाभ उठाते आए हैं। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय yog divas मनाया जाता है, यानी इंटरनेशनल डे ऑफ yoga. इस दिन हमारे भारत के इस सिस्टम ऑफ एक्सरसाइज को पूरी दुनिया में अवेयरनेस के लिए फैलाया जाता है। हमारे प्रधानमंत्री और बाकी के मंत्रीगण भी इस दिन yoga करते हैं पब्लिक प्लेसेस के ऊपर, ताकि एक सिंबॉलिक तौर पे अवेयरनेस जनरेट हो सके और पूरी की पूरी दुनिया ये देख सके कि yoga के क्या बेनिफिट्स हैं और अपने लाइफस्टाइल में उसको कैसे इनकलकेट करें to prevent the diseases as well as to cure the diseases. इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय yog divas का थीम है yoga फॉर ह्यूमैनिटी। दोस्तों, हम सब जानते ही हैं yoga के कितने बेनिफिट्स हैं। हमारे कार्डियक सिस्टम की अगर हम बात करें, नर्वस सिस्टम की बात करें, रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें, डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें, इसमें yoga के बेनिफिट्स वेल डॉक्यूमेंटेड हैं। पर हमारे मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम यानी हमारे हड्डियां और मांसपेशियों के ऊपर भी yoga काफ़ी मददगार होता है। वो दर्द को होने से भी बचाता है और यदि आपके दर्द हो जाए और लंबे समय से दर्द चल रहा है तो उसके लिए भी yoga काफ़ी मददगार साबित होता है। दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं chronic pain एक बायोसाइकोसोशल मॉडल फॉलो करता है, यानी chronic pain का इफेक्ट सिर्फ हमारी बॉडी में बायोलॉजिकली ही नहीं होता है, यानी हमको सिर्फ physical pain नहीं होता है, उसके साथ साथ एक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट भी होता है, इमोशनल एस्पेक्ट भी होता है, स्पिरिचुअल एस्पेक्ट भी होता है, इंटेलेक्चुअल एस्पेक्ट भी होता है और सोशल एस्पेक्ट भी होता है pain का। और yoga इन पांचों एस्पेक्ट्स के ऊपर एग्जैक्टली काम करता है। yoga फिजिकली तो हमारी बॉडी के ऊपर एक्ट करता ही करता है। आप सब जानते हैं कि yoga का रोल होता है हमारी मसल्स की फ्लेक्सिबिलिटी को इम्प्रूव करने में, हमारे मसल्स को स्ट्रेंथन करने में, stretch करने में और ओवरऑल बॉडी को एक रिलैक्स स्टेट में ले जाने में, जो कि इन लॉन्ग टर्म काफ़ी हेल्पफुल होता है दर्द को कंट्रोल में रखने के लिए या मसल्स के खिंच जाने की वजह से जो दर्द होता है उसको प्रिवेंट करने में। उसके साथ साथ yoga हमारे माइंड को भी रिलैक्स करता है, टेंशन मुक्त करता है, जिसकी वजह से हमारे माइंड रिलैक्स हो जाने की वजह से हमारी नींद इंप्रूव हो जाती है, हमारी एपेटाइट इंप्रूव हो जाती है, हमारा जो ओवरऑल नर्वस सिस्टम है वो मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम यानी हड्डियों के साथ में हार्मोनाइज हो जाता है, सिंक्रोनाइजेशन में आ जाता है, जिससे ओवरऑल बॉडी एक फील गुड इफेक्ट पाती है। साइंटिफिकली भी ऐसा देखा गया है कि yoga करने के बाद हमारे ब्रेन में एंडोर्फिन्स नाम के केमिकल्स रिलीज होते हैं। ये एंडोर्फिन केमिकल्स जो होते हैं ये फील गुड हार्मोन्स होते हैं जो हमारे माइंड को रिलैक्स करते हैं और ओवरऑल हमको बॉडी को अच्छा फील कराते हैं। yoga के काफ़ी सारे आजकल रूप भी आ गए हैं। आप Iyengar Yoga की बात करें, राजा yoga की बात करें, कर्म yoga की बात करें, Viniyoga की बात करें, अष्टांग yoga की बात करें, ऐसे बहुत सारे yoga के रूप आ गए हैं। आजकल yoga इनसाइड द वाटर भी होता है, एक्वेटिक yoga जिसको बोलते हैं। तो yoga आजकल काफ़ी सारे रूप में आ गए हैं। हर कंट्री में एक yoga का अलग सिस्टम भी फॉलो होने लग गया है और जैसे जैसे फॉलो होता है उसकी मॉडिफिकेशंस भी आती रहती हैं, जिसके अपने बेनिफिट्स होते हैं और अपने रिस्क भी इन्वॉल्व होते हैं। दोस्तों, अब ये क्या yoga साइंटिफिकली प्रूवन है कि नहीं, काफ़ी पेशेंट्स हमसे आके पूछते हैं। हम SAAOL Ortho Care में हर पेशेंट को yoga करने की सलाह देते हैं, प्राणायाम करने की सलाह देते हैं, meditation करने की सलाह देते हैं। Apart from the regular holistic management जो हम देते हैं, उसके साथ में yoga और प्राणायाम काफ़ी हेल्पफुल होता है और हम पिछले कई सालों से ऐसा देख रहे हैं कि हमारे रिजल्ट्स काफ़ी इम्प्रूव हो जाते हैं उन पेशेंट्स में जो हमारे ट्रीटमेंट के साथ साथ yoga करते हैं as compare to other patients. और यही की आई हूबहू स्टडी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका ने भी की थी, जिसमें back pain के 741 पेशेंट्स को उन्होंने रिक्रूट किया था। आधे पेशेंट्स को उन्होंने मेडिकल मैनेजमेंट, फिजियोथेरेपी और yoga करने की सलाह दी और आधे पेशेंट्स को सिर्फ मेडिकल मैनेजमेंट और फिजियोथेरेपी करने की सलाह दी। और उन्होंने ऐसा रिजल्ट पाया कि ग्रुप वन में जिन्होंने yoga किया था उनके pain स्कोर्स काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस थे as compare to group two. Overall feel good effect भी ग्रुप वन में बेटर था। तो आप समझ ही सकते हैं yoga काफ़ी बेनिफिशियल होता है हमारे सारे बॉडी के सिस्टम्स में, इंक्लूडिंग आवर मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम, और yoga हेल्पफुल होता है pain को रिड्यूस करने में भी और रखने में भी। तो दोस्तों, मैं आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं इस इंटरनेशनल डे ऑफ yoga की, और आप सबको पर्सनली अर्ज करता हूं कि आप yoga के प्रति जागरूकता लाइए, जागरूकता फैलाइए, योग कीजिए, लोगों को भी कहिए योग करने के लिए। ये एक बेहतरीन एक्सरसाइज है, एक ancient Indian form of exercise है जो हजारों वर्षों से हमारे पूर्वज करते आए हैं और आज पूरी दुनिया इस ancient Indian form of exercise को अप्रिशिएट कर रही है और हम लोगों के साथ साथ yoga कर रही है। दोस्तों, हमारे आठ सेंटर हैं दिल्ली एनसीआर में जहां हम दर्द का इलाज करते हैं होलिस्टिक नॉन सर्जिकल वेज के द्वारा। दर्द को कभी भी अनदेखा ना करें। यदि आपको या आपके किसी परिजन को दर्द है तो SAAOL Ortho Care के नियरेस्ट Pain Management सेंटर पे जरूर कॉन्टैक्ट करें। इस YouTube channel SAAOL Ortho Care के ऊपर हम काफी सारे जानकारी भरे वीडियोस आपके साथ शेयर करते रहते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Yoga के प्रति जागरूकता होना काफी जरूरी है। अगर आपको इस वीडियो के ऊपर कोई भी कमेंट है, कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। Thank you.